Aslamualiqum everyone, welcome to Bail's cusine Rabail's kitchen. आज हम बना रहे हैं सुपर हेल्दी Recipe जो कि होने वाली है सुपर ऑसम। आज हम बना रहे हैं moringa ki phali यानी sohanjna ki phalli, sajna ki phalli और भी बहुत कुछ बोलते हैं। आप लोग क्या पता बोलते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज ये बनाते हैं, ये ताकत से भरपूर, सेहत से भरपूर, बेहद लजीज बनती है। इसको बनाने का एक तरीका है जो कि आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। प्रॉपरली देखिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। moringa ki phali को काफ़ी लोग keema के साथ भी बनाते हैं, आलू मटर के साथ भी बनाते हैं, टमाटर की चटनी का जो सालन बनता है उसके साथ भी बनाते हैं, कुछ लोग gosht के साथ और dal के साथ भी बनाते हैं, और कुछ लोग इसको जैसे दलिया बनाते हैं हम उसमें भी बनाते हैं। तो ये आपका अपना स्टाइल है, जैसे आपको टेस्ट अच्छा लगे आप इसको मुनफरिद अंदाज़ में अपने पास बना सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मैं सबसे पहले इसकी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताती हूँ कि इसको कटिंग कैसे करनी है। देखिए जैसे आपको नज़र आ रहा है, पहले हमने इसको वॉश कर लिया अच्छी तरीके से, ऊपर से इसका छिलका जो है वो प्रॉपरली आपने पील्ड ऑफ करना है ताकि उसकी सारी का सारा जितना भी अरोमा है, जो कि इसकी ग़िज़ाइयत है, जो कि इसकी ताकत है, वो उस सालन को मिल सके जिसमें आप इसको यूज़ करना चाह रहे हैं। तो इस तरीके से नाइफ़ चलाएंगे और बहुत ही बेहद आसानी के साथ इसका ऊपर का जितना भी छिलका है वो उतर जाएगा। काफ़ी लोग इसको छिलके के साथ भी बना लेते हैं, लेकिन असल जो जायका आता है वो है छिलके के बग़ैर, और असल Recipe भी उसी से ज़्यादा मज़ेदार बनती है। तो छिलका आपने प्रॉपरली पील ऑफ कर देना है। पील ऑफ करने के बाद इसको प्रॉपर, ये देखिए इसी अंदाज़ में जिस तरह से मैं नाइफ़ चला रही हूँ सेम इसी अंदाज़ में आपने पील ऑफ करना है। इसके बाद इसको थ्री टू फोर इंचेस के पीसेस में काट लेंगे। ये बिल्कुल बेस्ट रहता है क्योंकि खाने में भी बहुत आसानी हो जाती है। हम जिस भी Recipe में यूज़ करना चाहें बहुत ईजीली यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि काफ़ी चीज़ों में यूज़ हो जाता है, तो मैं आज dal के साथ बना रही हूँ। मैंने mong masoor की dal बॉयल करने रखी है। dal बनाने का तरीका बहुत सिंपल है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन कर दूँगी जिस तरीके से मैंने dal बनाई है। और dal सिंपल मैंने बॉयल करने रखी है, और dal की आप मेरी बहुत सारी रेसिपीज़ हैं मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। तो dal मैंने बॉयल करने रख दी थी, उसमें मैंने कोई मसाला नहीं डाला। ये मेरे सीक्रेट टिप है मज़ेदार dal बनाने की। ये देखिए हमने मोरिंगा की जो फलियां हैं, संजना की फलियां हैं, सोहांजने की फलियां हैं, और आपने मुझे बताना है कि आप क्या क्या बोलते हैं। और ये हम मैंने एक बड़ी प्याज ली, एक पाव तकरीबन फली थी मेरे पास, और एक प्याज, अदरक लहसुन का एक चम्मच डाला, प्याज को हल्का सा ट्रांसपेरेंट किया, उसके बाद अदरक लहसुन डाला, उसके बाद ये मैंने फलियाँ डाल दी। अब मैं फाइव मिनट्स के लिए इसको सौते करूँगी, जस्ट लाइट सा सौते करना है। इसके बाद आ जाते हैं यहाँ, देखिए मसालों में मेरे पास क्या क्या है। सारे घरेलू मसाले हैं, नमक है, हल्दी है, लाल मिर्चें हैं, ज़ीरा है, भुना कुटा धनिया ज़ीरा है, और एक स्पेशल चीज़ है वो है चिकन पाउडर या चिकन क्यूब ले लीजिए, या आप अपनी पसंद का कोई भी मसाला मिक्स ले लीजिए, और एक टेबल स्पून वो भी डालिए, बहुत मज़ेदार का फ्लेवर हो जाता है। तो आ जाते हैं आप इधर, यहाँ मैंने थोड़ा सा डिज़ोल्व कर लिया पानी में मसाला, और अब मैं इसके अंदर moringa ki phali बहुत ज़बरदस्त ही फ्राई हो चुकी है। आपको इसको टाइम देना है तकरीबन पाँच मिनट, इसको फ्राई करना है अदरक लहसुन प्याज के साथ। फिर हमने मसाला ऐड करना है। ये देखें सिमर हो रहा है, जस्ट फाइव मिनट्स मोर इसको सिमर होने दीजिए, बहुत ही बेहतरीन सिमर हो जाएगा। फिर हम ये अच्छी तरह भून के अब मैं ऐड कर रही हूँ मैं ये दाल के अंदर। दाल हमारी बिल्कुल नरम है, दाना बिल्कुल फट चुका है दाल का। और ये सारे मसाले मैंने ऐड कर दिए हैं। विटामिन से भरपूर है, ताकत से भरपूर है, हड्डियों के लिए बेहद मुफीद है, बड़े हों छोटे हों या हमारी एज की क्यों ना हो, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके ऊपर मैंने लगाया तड़का जो कि नॉर्मली दालों के ऊपर लगता है।
रोटी के साथ सर्व कीजिए, चावल के साथ या ऐसे ही, बहुत ही मज़ा आने वाला है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को भी रिंग कीजिएगा और मेरी Recipe अच्छी लगे तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट टाइम मिलूँगी बहुत ही ज़बरदस्त और हेल्दी Recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।